आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ई उपार्जन। अगर आप एक किसान भाई हैं या आप एक ऑपरेटर हैं और आपने गेहूँ या चना या सरसों का पंजीयन किया है और आप अपनी किसान की जो पर्ची होती है पंजीयन करने के बाद उस पर्ची को अगर आप निकालना चाहते हैं तो आप कैसे निकाल सकते हैं, हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप CSC HELP DESK channel पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी ऐसी ही आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ऐसे ही मिलते रहें। तो सबसे पहले आपको अपना पर्ची निकालने के लिए गूगल ओपन कर लेना है और उस पर टाइप करना है ई उपार्जन, ई उपार्जन और ई उपार्जन एमपी और सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च करेंगे ऊपर में ही देखेंगे MP e uparjan dot N I C dot in की वेबसाइट रहेगी। सिंपली आपको फर्स्ट नंबर पे ही क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फर्स्ट नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ई उपार्जन मध्य प्रदेश का ऑफिशियली पोर्टल ओपन होगा, जो कि आप होम पेज देख पा रहे हैं। इस तरह का होम पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं होम पेज, किसान समस्या बताएं और किसान की जानकारी। थर्ड नंबर का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा किसान की जानकारी। उसी ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है किसान की जानकारी ऑप्शन के ऊपर। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन शो होगा, रबी 2022 किसान की जानकारी। तो यहाँ पे आपको अपना जो पर्ची निकालने के लिए किसान की जो पंजीयन पर्ची अगर आप निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ज़िला चूज़ करना होगा। मध्य प्रदेश के यहाँ पे सारे ही ज़िले दिए हुए हैं। आप मध्य प्रदेश से जिस ज़िले से हैं या आपने गेहूं का या चने का या सरसों का जो भी पंजीयन करवाया है उस तरीके से अपने को ज़िला चूज़ कर लेना है। जो भी ज़िला आपका है या किसान का जो ज़िला है आप किसान से पूछ के वो ज़िला चूज़ कर ले। उसके बाद किसान का किसान का को, किसान कोड या मोबाइल नंबर या समग्र आईडी, किसान के आप तीन तरह से पर्ची निकाल सकते हैं। किसान की पंजीयन पर्ची, इसमें आप किसान का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं जब पंजीयन करवाया है वो मोबाइल नंबर, या किसान का समग्र आईडी, सदस्य आईडी जो होता है उससे पूछ के वो डाल सकते हैं, या किसान का जो किसान कोड होता है पंजीयन करवाने वक्त जो पंजीयन कोड आता है वो पंजीयन कोड। तो सिंपली यहाँ हम किसान का मोबाइल नंबर फिल कर लेते हैं। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद चित्र में दिखाई दे रहे शब्द को प्रविष्ट करें, मतलब जो कैप्चा कोड दिया हुआ है वो कैप्चा कोड डालना है और किसान सर्च करें। सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद सर्च करने का जो ऑप्शन है उसी के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो किसान की जो जानकारी होगी वो नीचे खुल जाएगी। किसान का नाम, किसान के फादर्स का नेम, किसान का समग्र आईडी, किसान का मोबाइल नंबर, जिला, तहसील और किसान का जो पंजीयन कोड है, जो किसान ने जो पंजीयन करवाया था वो पंजीयन कोड। और नीचे अगर आप देखेंगे तो किसान की जो केवाईसी है वो सारा कुछ सत्यापन और किसान का खसरा नंबर बी वन जो भी नंबर है जो किसान ने पंजीयन करवाया वो सारी ही जानकारी आपको नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगी। और ऊपर में अगर आप देखेंगे पर्ची निकालने के लिए तो सिंपली ऊपर में आपको ऑप्शन मिलेगा आवेदन पर्ची प्रिंट करने के लिए यहाँ क्लिक करें। ब्लू कलर में आप देख सकते हैं ऊपर में ही आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। वहाँ पे आपको देखेंगे तो आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप पर्ची निकालना चाहते हैं तो आवेदन पर, आ, पर्ची प्रिंट करने आ, पर यहाँ क्लिक करें ब्लू कलर में। सिंपली उसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। अगर आप पर्ची निकालना चाहते हैं किसान की तो आप वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा, आपका साइट थोड़ा सा लोड होगा और ऑटोमेटिक ही आपका यहाँ पे पर्ची आपके सामने प्रिंट के लिए शो हो जाएगा। बहुत सारी बात क्रोम में अगर आप ओपन करेंगे तो आपका यहाँ पे पॉपअप में चला जाता है, वहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं और बहुत सी बार आपके सामने पर्ची प्रिंट होके सामने आ जाती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो पर्ची है वो यहाँ पे प्रिंट कर ली है, जैसे कि आप हमारे सामने देख पा रहे हैं किसान के यहाँ पे हमने जो गेहूँ पंजीयन करवाए थे उसकी पंजीयन यहाँ पे ई उपार्जन पोर्टल के माध्यम से हमने निकाल ली है। यहाँ से आप ऊपर से ही इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, ऊपर प्रिंट का ऑप्शन है, डायरेक्टली आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो सीधा ही आपका यहाँ से प्रिंट हो जाएगा और इस तरीके से आप पंजीयन पर्ची को निकाल सकते हैं।